समाधान समाधान समाधान।
नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, वेलकम, वड़कम, सुस्वागतम, पधारो in your favourite show Samadhan. मित्रों, कैसे हैं आप सब? निश्चित रूप से बहुत आनंदित होंगे, कुशल मंगल होंगे और ईश्वर की याद में होंगे। एक व्यक्ति अपने मित्र के यहाँ मिलने के लिए गया। एक सुंदर कथा से शुरुआत कर रहा हूँ। जब मिलने के लिए गया, वो डाइनिंग रूम में बैठ गया वहाँ पे और उसने सोचा कि मैं कुछ गिफ्ट तो लाया नहीं हूँ अपने मित्र के लिए, क्या दूँ इसे। अब वहाँ उनकी दीवार पे ही एक पेंटिंग टंगी हुई थी, उसे ही उतार लिया उसने, सोचा यही गिफ्ट दे दूंगा। अब जब मित्र आया तो वो पेंटिंग जो उसने दीवार से निकाली थी वही गिफ्ट अपने मित्र को दे दी। मित्र ने देखा ये तो मेरी ही पेंटिंग है, खुश नहीं हुआ वो। क्या आपको लगता है कि वो खुश हुआ होगा अपनी पेंटिंग देख करके? नहीं। मित्रों, यही चीज़ तो हम लोग भी करते हैं ना। परमात्मा ने ही इस सृष्टि पे फूल फल सब चीज़ें बनाई हैं और जब हम परमात्मा से मिलने जाते हैं, उनके दर्शन करने जाते हैं, तो हम भी उन्हीं की इस प्रकृति से फूल और फल तोड़ के उन पे अर्पित कर देते हैं। क्या इससे परमात्मा प्रसन्न होंगे? शायद नहीं। उन्हें आवश्यकता किसी और चीज़ की है। यदि हम अपने अंदर की विकृतियां, अपने अंदर की बुराइयां उन्हें देंगे और अच्छा बनने का संकल्प लेंगे, प्रतिज्ञा करेंगे, तो शायद वो हमसे कहीं ज़्यादा प्रसन्न होंगे। यदि हमारे दिल का भाव होगा, प्रेम का भाव होगा, तो वो ज़्यादा प्रसन्न होंगे हमसे। इसीलिए जब कभी भी हम ध्यान में बैठते हैं या ऐसे स्थानों पे जाते हैं जो पवित्र स्थल हैं, संकल्प जरूर लिया करें अपने अंदर की विकृतियों को चढ़ाने का और साथ ही अच्छे गुणों को धारण करने का, जिससे ईश्वर परमात्मा प्रसन्न होते हैं और उनका आशीष भी हमें प्राप्त होता है। ऐसी सुंदर बात के साथ आज के समाधान की शुरुआत करते हैं। अभिनंदन करते हैं आदरणीय भ्राता जी का। भ्राता जी, बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन है।
Thank you.
भ्राता जी, परमात्मा को प्रसन्न करना एक बहुत बड़ी बात होती है। लगातार हमारी कई बार चर्चा हो चुकी है और केवल फूल फल चढ़ाने से तो शायद ये बात नहीं बनती।
भगवान अपने बच्चों को प्रसन्न देखना चाहता है, वो अपनी संतानों को सुखी देखना चाहता है, इसलिए वो उन बुराइयों का त्याग चाहता है जिनके कारण उनका जीवन अशांत और दुखी हुआ है।
हम्म।
तो वही भगवान को प्रिय है, उसे तो एक्चुअली कुछ भी नहीं चाहिए, कोई फूल चढ़ाए या न चढ़ाए, इससे उसको कुछ भी अंतर नहीं पड़ता है।
जी। हम्म। दादा जी, अ, चलिए मैं आपको मेल की ओर लिए चलता हूँ। आज एक बहुत ही प्यारा सा अनुभव आया है हमारे पास कोलकाता से मोनाली मिश्रा जी का, और ये कहती हैं, Om Shanti, I am writing this mail is to thank you for all your guidance and blessings you have bestowed on me in my difficult period.
After seeing your Samadhan program, when I first decided to call you, at that moment I was not having any job in my hands. In whichever field I tried, I faced only the failure. By following your guidance, I started practicing meditation in the way in which you told me. Now the situation is that I am having 4-5 offers from different places, but I have decided to join the bank offer. Now I am going to start a new journey in my life, but the path of meditation which you have showed me will always be followed by me. Thanking you with regards, Monali Mishra, Kolkata से।
ना मोनाली मिश्रा को तो हम कॉन्ग्रेचुलेसन कहेंगे, बहुत अच्छा है, इनकी सफलता पर इनको बारंबार बधाई।
जी। हम्म, हम्म।
और मैं ऐसा ही कहता हूँ कि इन्हें शिव बाबा को भोग लगवा देना चाहिए, क्योंकि सफलता का फाइनल श्रेय उनको ही जाता है।
जी। बिल्कुल।
मुझे भी एक बात याद आ गई, आज ही सवेरे जयपुर से एक व्यक्ति का फोन आया, नाम है श्याम सुंदर, और कहा मेरी बहुत बड़ी समस्या थी बैक पेन, और इतना बैक पेन था कि मैं रात को सो नहीं पाता था।
हम्म, हम्म। जी।
तो ये कुछ विधियां अपनाई, शायद फोन किया उसने मुझे और दो चीजें हमने उसे बताई, मैं एक महान आत्मा हूँ, मैं परम पवित्र आत्मा हूँ।
हम्म, हम्म।
उसने इसकी प्रैक्टिस शुरू की और पहले ही दिन वो चार घंटे सोया रात को, और आज उसने बताया मुश्किल से एक डेढ़ मास हुआ होगा कि उसका बैक पेन फाइनली चला गया है।
हम्म,
तो बहुत ही अच्छी चीज है Spiritual पावर, सचमुच सभी समस्याओं का, रोगों का निदान करने में सक्षम है।
हम्म, हम्म। जी। बिल्कुल। हम्म, हम्म।
तो हम मेडिकेशन के साथ मेडिटेशन भी यदि करेंगे तो बहुत फायदा होगा।
ये पहला मेल हमारे पास नागपुर से आया है। प्रवीण आपटे जी लिखते हैं, कहते हैं मैं 10 साल से ज्ञान में हूँ, विद्यालय से जुड़ा हुआ हूँ। मेरी मनोस्थिति अब तक बहुत सुंदर रही, परंतु अचानक ही मन में बहुत व्यर्थ संकल्प आने लगे हैं। मन में यदि कोई एक भी संकल्प आ जाता है तो मैं उसे रोक नहीं पाता। इसके लिए क्या सहज विधि अपनाऊं?
ये समस्या बहुतों के साथ बढ़ती जा रही है क्योंकि मन बहुत कमजोर हो गया है, तो अपने संकल्पों पे वो कंट्रोल नहीं कर पाता है।
हम्म,
करनी चाहिए उसे न्यू थॉट्स क्रिएट, और वो अधीन हो जाता है किसी एक संकल्प के जो बारंबार उसमें प्रवेश कर रहा है। तो मन की जो ये नेचर है क्रिएटिंग थॉट, तो हमें थॉट्स क्रिएट करने चाहिए अच्छे अच्छे। इसलिए मैं इनको पहला सजेशन दूंगा कि सवेरे उठ के ही सुंदर विचार क्रिएट किया करे अपने मन में, क्योंकि ये मन की जो ये वीकनेस हो गई इसको जल्दी रोक लेना परम आवश्यक होगा, अन्यथा मन इसको बहुत दुखी कर देगा।
हम्म, हम्म, हम्म,
वो जो चाहे सोचा करेगा और ये उससे परेशान हुआ करेंगे। तो सवेरे थोड़ा जल्दी उठेंगे, पहले भगवान से बातें करें, वो हमारा परम पिता है, उसको गुड मॉर्निंग करके उसे बातें करें, तूने कितना सुंदर संसार बनाया है।
हुँ, हुँ।
ये नहीं कि क्या ये संसार गंदा संदा दुख भरा, ये नहीं, तुमने कितना सुंदर संसार बनाया है और हमें मनुष्यों को कितना श्रेष्ठ बनाया, हमें श्रेष्ठ बुद्धि दी है, सुंदर मन दिया है, मेरा मन बहुत सुंदर है, चारों ओर प्रकृति का कितना सौंदर्य तुमने बनाया है, वाह, तुम्हें बारंबार धन्यवाद। अपने मन को प्रसन्नता से भरें और फिर कुछ ऐसे विचार करें, मैं बहुत भाग्यवान हूँ, मैं तो सर्वशक्तिवान की संतान बहुत शक्तिशाली हूँ, मैं तो मूल रूप से पवित्र हूँ, इस माया पर तो मेरी विजय निश्चित है, मैं बहुत सुखी हूँ। कई कई बार कर ले संकल्प तो सवेरे ही मन चार्ज हो जाएगा।
हुँ। जी।
और सवेरे जब मन चार्ज हो जाता है तो चार्ज हुआ मन बहुत एनर्जेटिक रहेगा और इसकी कंट्रोलिंग पावर बढ़ती जाएगी।
हुँ, हुँ।
एक विधि।
जी।
उसके बाद शांति में बैठकर 108 बार लिखें, मैं मास्टर सर्वशक्तिवान सुबह ही।
सुबह ही। जी।
इससे क्या होता है, कई लोग सोचते हैं हम बारंबार ये बात क्यों बता रहे हैं। धीरे धीरे हमारा अंतर्मन इसे स्वीकार कर लेगा कि यू आर मोस्ट पावरफुल.
हुँ, हुँ।
और अंतर्मन जब स्वीकार कर लेगा तो हमारी सोई हुई शक्तियां जग जाएंगी, हमारा मन बहुत पावरफुल हो जाएगा और तब ये व्यर्थ संकल्प स्वतः ही समाप्त हो जाएंगे।
हुँ, हुँ।
सवेरे इनको लिख लेना चाहिए और दिन में भी जितनी बार भी हो सके ये लक्ष्य बना लें, कुछ दिन के लिए ही 21 दिन का ये अपना प्लान बनाएं कि हर घंटे में मुझे 10-12 बार याद करना है, मैं मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ, मैं स्वराज अधिकारी हूँ, मन बुद्धि का मालिक हूँ।
हुँ, हुँ।
10 बार करे हर घंटे केवल 21 दिन तक, तो ये बहुत पावरफुल बन जाएंगे।
जी। जिनको भी व्यर्थ की समस्या है भ्राता जी, क्या यही प्रैक्टिस करें जो आपने बताया है?
ये बहुत अच्छी प्रैक्टिस रहेगी जो मैंने कही।
जी।
सवेरे से चालू करें, स्वराज अधिकारी का भी सवेरे ही अभ्यास कर लिया करें।
हुँ, हुँ।
सवेरे माना पहले 10-15 मिनट में मैं मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ, स्वराज अधिकारी हूँ, मन बुद्धि का मालिक हूँ। अब एक संकल्प दे दें, मैं मन का कंट्रोलर हूँ, मैं मन से बहुत पावरफुल हूँ, मैं अपने मन को कंट्रोल कर सकता हूँ, मेरा मन मेरे कंट्रोल में है। और फिर ये अभ्यास करें सारा दिन जो मैंने बताए, तो बहुत जल्दी 21 दिन तो दृढ़ता से कर लें, और अगर किसी को जरूरत पड़े तो और ज्यादा भी कर लें, 21 दिन और कर लें, 3 मास तक कर लें, क्योंकि हर एक ने क्या-क्या भरा है अपने अंदर और उसका स्टोर कितना है निगेटिविटी का, इस पे डिपेंड करेगा ना।
हुँ, हुँ। जी। हुँ। हुँ। जी।
इसलिए थोड़ा 3 मास की ये प्रैक्टिस कर लें।
हाँ, हाँ।
और ये बहुत सुंदर प्रैक्टिस है, क्योंकि व्यर्थ से अगर मनुष्य मुक्त हो जाता है तो उसकी एफिशिएंसी बढ़ जाती है, उसके अपने चित्त में बहुत शांति रहती है, काम करने को उसका मन करेगा, अगर वो स्टूडेंट है तो पढ़ने में उसका मन लगेगा।
हुँ, हुँ। जी। हुँ। जी।
तो टोटल ये एक ऐसी साधना है छोटी सी जो जीवन को उज्जवल बना देती है।
बिल्कुल। पता जी आजकल बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम जो हमारे पास भी आते हैं, बढ़ती चली जा रही है, वो ओसीडी की प्रॉब्लम है, ये ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर की। इसमें भी व्यक्ति एक विचार उसको आ जाता है, फिर लगातार वही सोचता रहता है, वही सोचता रहता है और बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है।
ये प्रैक्टिस करें।
जी।
दूसरा, ब्रेन को एनर्जी दें, चार्ज करके पानी पिएं। ब्रेन को एनर्जी देने की विधि मैं फिर बता देता हूँ, तो विधि यही है, दोनों हाथ मलते हुए तीन बार याद करें मैं मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ।
हुँ, हुँ।
तीन बार क्यों?
हुँ, हुँ।
ताकि हाथों में एनर्जी आ जाए पूरी, और ये शक्तियों के वाइब्रेशंस हाथों में आ गए।
हुँ, हुँ, हुँ। जी।
इसको दाएं बाएं सिर पे रख दें, आंखें बंद कर लें और फील करें ये एनर्जी ब्रेन को जाकर मेरे ब्रेन को नॉर्मल कर रही है, परफेक्ट कर रही है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
यह है ब्रेन को एनर्जी देना।
जी।
जिनको ब्रेन की तकलीफें हैं या इस तरह के व्यर्थ संकल्प या ये जो बीमारी आपने कही ये है, वो दस मिनट दें।
कई बार जैसे आपने लिखने की बात कही है या इस प्रकार के थॉट्स क्रिएट करने की बात है, तो ये थॉट्स क्रिएट करना कई बार थोड़ा-सा उम, मन को अरुचिकर लगता है कि ये क्या है और क्यों करें? अच्छा, कुछ दिन करने के बाद भी यदि कुछ नहीं हो रहा होता है इफ़ेक्ट, तो भी उसमें फिर रुचि धीरे-धीरे कम होती चली जाती है और जो पिछला प्रभाव है, वही ज़्यादा हावी होता रहता है। तो ऐसे में क्या किया जाए?
मानसिक स्थिति वालों की यही बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती है। एक तो उन्हें रुचि नहीं होगी लिखने की भी, बहुत लोग लिख नहीं पाते हैं।
जी, जी।
मैं माताओं को कहता हूँ बच्चों को लिखाओ, तो थोड़ा सा लिख के ऊँ आ करने लगते हैं, छोड़ देते हैं, मैं नहीं लिखूंगा, गुस्सा करने लगते हैं, क्योंकि ये प्रॉब्लम होती है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो इसमें माताओं को पहले अपने बच्चों को ब्रेन को एनर्जी देनी चाहिए, और कोई बड़ा है तो उसे स्वयं ब्रेन को एनर्जी देनी चाहिए। सोया है तब दे देनी चाहिए। हाथ ऐसे रख सकते हैं थोड़े पास में, टच न भी करें वही नींद खुले तो पास में रख दें।
हुँ, हुँ। जी।
ब्रेन को एनर्जी देने से मन की रुचि बढ़ जाएगी।
हुँ।
और थोड़े से शुरू कर ले, भले ग्यारह बार लिखें तो जैसे जैसे बढ़ेगा रुचि बढ़ती जाएगी। ये थेरेपी अपनाने से दवाइयों का भी असर अच्छा होगा कि ब्रेन को एनर्जी देने से बहुत सारी चीजें ठीक होगी।
एक चीज़ और इनके प्रश्न में था जो मैं पूछना चाहूँगा। इन्होंने कहा कि पहले जब मैं विद्यालय से जुड़ा, मेरी मनोस्थिति बहुत ही अच्छी थी और अब जाकर के ये बिगड़ गई है। तो आपको क्या लगता है, क्या कारण हुआ होगा? एक अच्छी स्थिति थी लेकिन अब एक डाउन वाली स्थिति हो गई।
ये बहुतों के साथ इस संसार में अब होने लगा है और दो चार साल में ये सबके साथ होने लगेगा, क्योंकि कलयुग का प्रभाव बढ़ रहा है, कलयुग अपनी समाप्ति की ओर है। ये सुंदर रहस्य है जिसको कोई मनुष्य नहीं जानता और जिसको तर्कों के द्वारा सिद्ध नहीं किया जा सकता, और वो यही है कि जन्म जन्म के पाप और विकार जो हमारे मन में बसे हुए हैं, ब्रेन में भी जिनके प्रिंट्स हैं, वो उनके अब एक्टिव होने का समय आ गया है।
हुँ, हुँ।
अब ये बात न तो किसी मनुष्य को पता है, ये तो ऊपर से आई है, और न इसको तर्कों के द्वारा कोई सिद्ध कर सकता है, न ये कहीं लिखी गई। लेकिन ये काम अब होना प्रारंभ हो गया है, ये हमने ईश्वरीय ज्ञान के द्वारा जाना है। इसलिए जो कुछ नहीं हो रहा है वो अब होगा। संबंधों में कड़वाहट आएगी, बीमारियां उग्र रूप लेंगी।
हुँ।
यही इनके साथ हुआ है कि जब वो एक साल पहले थे तो काफी अच्छे थे, लेकिन एक साल में सब कुछ इमर्ज होने लगा। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि राजयोग करने से भी कुछ इमर्ज होता है, उसे घबराना नहीं है। जैसे कोई दवाई खाने से कोई बीमारी तेज हो जाया करती है तो उसका अर्थ ये नहीं कि वो तेज हो रही है, बल्कि वो समाप्ति की ओर है।
हुँ।
तो इसी तरह अगर कोई संस्कार, कोई बुरे विचार आ रहे हैं ज्यादा, तो उनसे घबराना नहीं चाहिए, वो नष्ट होने के लिए आ रहे हैं। जैसे मान लो किसी ने ब्रह्मचर्य की प्रतिज्ञा की, अब उसकी पवित्रता पहले थोड़ी अच्छी भी थी, उसको व्यर्थ संकल्प नहीं चलते थे, लेकिन बहुत लोग ऐसा सुनाते हैं जब से दृढ़ प्रतिज्ञा की हमारी दृष्टि इधर उधर जाने लगी। इसे घबराना नहीं है क्योंकि वो इम्प्योरिटी बाहर निकलने लगी।
<chuckles>
हम अपनी साधना चालू रखें और वो सब कुछ ही दिनों में नॉर्मल हो जाता
हुँ। वही, इसीलिए कई लोग ये कहते हैं कि हम पहले ही अच्छे थे।
है।
जैसे अ, कुछ लोग कहते हैं कि भई उपवास रखने का हमने संकल्प लिया और जिस दिन रखा उसी दिन इतनी ज़्यादा भूख लगी, उपवास ही तोड़ना पड़ा।
तोड़ना पड़ा।
तो हमें थोड़ा-सा इस पे ध्यान रखना चाहिए विशेष करके।
ये ऐसा ही होता है जैसे किसी घर के पास कूड़े का बहुत सारा ढेर इकट्ठा हो गया हो, उस पे घास भी जम गई हो, कोई बदबू आदि ना हो, लेकिन अब वहां सफाई करनी है तो जब सफाई होगी तो वो खोदा जाएगा, बदबू होगी।
जी। हुँ। जी। तो ये तो एक दुखद समाचार है कि सभी लोग कितने दुःख के दौर से गुज़रेंगे। कैसे इस दौर को ठीक-ठाक पार किया जाए और ये जो जो नेगेटिव प्रिंट्स हैं हमारे अंदर, उसे भी हम समाप्त कर पाएँ?
देखिए, मैं ये जब बात कहता हूँ तो कई लोग सोचते हैं कि ये खराब बात क्यों बताई जा रही है, लेकिन इस बात को जानना बहुत आवश्यक है। क्यों आवश्यक है? क्योंकि अनहोनी चीज घटेंगी, अपने पराये होने लगेंगे। इस चीज को स्वीकार कर लें कि ऐसा टाइम आ रहा है। जैसे दिन छिपता है, रात शुरू होती है, तो सबको ख्याल है कि रात होने वाली आधे घंटे में, तो इससे कोई परेशान तो नहीं होता ना। दीपक जलाएंगे, जिनके पास घर में लाइट है वो अपने बल्ब ट्यूब सब कुछ जलाएंगे, तैयारी की जाती है। तो हम भी इसके लिए तैयारी करें और उस तैयारी में मैं दो तो क्वालिटी सबको बताता हूँ।
जी।
सरलता, बहुत हल्के रहें कि जो कुछ होगा ये होगा, वही होगा जो होना है।
दूसरा, अपने मन को प्रसन्न रखने की आदत डालें। जहाँ खुशी बहुत होती है वहाँ मनुष्य सहज ही हर चीज को पार कर लेता है। और तीसरी चीज, अब जो प्रैक्टिस है, स्वमान की प्रैक्टिस बढ़ाएं।
हुँ।
स्वमान से हमारी अच्छाइयाँ, हमारी शक्तियाँ जागृत होंगी, जो कुछ होगा उसे फेस करने की हमें शक्ति होगी। और चौथी चीज, फिर राजयोग मेडिटेशन करें ताकि परमात्मा से हम जुड़े रहें, उसकी मदद हमें मिलती रहे और पहाड़ जैसे तूफान भी, दुख भी हमारे सामने आ जाएं तो वो सहज पार हो जाएं।
हुँ, हुँ।
ये चार चीजें सबको करनी चाहिए।
बिल्कुल। बिल्कुल, मतलब हम ऐ- ऐसे समय के लिए जैसे एग्ज़ाम होता है तो उसकी तैयारी हम पहले से करते हैं, वो तैयारी हमारी हो। भ्राता जी आपने कहा मुस्कुराएँ हम या हर्षित रहें, लेकिन मान लीजिए अ, बहुत ज़्यादा अनहोनी घटना हो जाती है तो ये मुस्कुराना या प्रसन्न रहना ये भारी नहीं हो जाता?
भारी बिल्कुल भूल जाता है। अच्छे अच्छे लोग मुस्काना भूल जाते हैं, धनवान लोग मुस्कुरा नहीं पाते, क्योंकि घटनाएं ऐसी चीज हैं।
जी। हुँ, हुँ।
किसी के पास धन बहुत है लेकिन मनी इज नॉट एवरीथिंग.
जी।
मान लो उसके बच्चे की मृत्यु हो गई तो धन क्या करेगा?
हुँ। अब जो अनहोनी की आप बात कर रहे हैं शायद ऐसी कुछ घटनाएँ यदि हो जाएँ।
हाँ, बहुत होती हैं। एक्सीडेंट हो गया चलते चलते, कार तो फर्स्ट क्लास थी लेकिन ड्राइवर को नींद आ गई, बैलून भी खुल गया लेकिन जा गिरी कार गहरे गड्ढे में।
हुँ।
बैलून भी क्या करेगा, चोट लग गई बहुत ज्यादा, किसी की मृत्यु भी हो गई।
जी।
तो ऐसी घटनाएं होंगी। प्राकृतिक प्रकोप भी बहुत होने जा रहे हैं सृष्टि पर, क्योंकि प्रकृति का भी प्योरिफिकेशन होगा।
हुँ।
अब गांव के गांव नीचे चले गए, पहाड़ के नीचे दब गए, जैसा अभी पूना के पास हुआ, बहुत ज्यादा बारिशें होने लगी, अकाल पड़ गए कहीं, तो ये सब होगा।
हुँ, हुँ।
इसमें केवल स्पिरिचुअलिटी काम आएगी। वही जिसके पास बहुत ज्ञान का बल होगा लंबे काल का, इन सब दृश्यों में साक्षी रह सकेंगे और मन को बाहर से तो प्रसन्न रखना कठिन होगा, लेकिन मन को शांत रख सकेंगे।
हुँ, हुँ। मतलब स्पिरिचुअलिटी ही एक मार्ग है जो इस प्रकार का एग्ज़ाम हमारे सामने आने वाला है उसकी तैयारी के लिए। एक विशेष बात भ्राता जी मैं जानना चाहूँगा, लगातार लंबे समय तक हम लोगों ने चर्चा की है कि यदि हम अपने फ्यूचर के लिए अच्छा-अच्छा सोचते हैं तो अच्छा होता है। एक महावाक्य भी यहाँ लिखा हुआ था जिसकी चर्चा भी मैंने की थी कि यदि परमात्मा कहते हैं कि तुम अच्छा-अच्छा सोचोगे तो कुछ बुरा भी होने वाला होगा तो वो भी अच्छा हो जाएगा।
तो सचमुच मैं तो ये कहूंगा, जो भगवान ने हमें सुनाया है, स्वर्णिम दिन आ रहे हैं, Golden days are about to come, और वो आएंगे महाविनाश के बाद, क्योंकि पापियों के समय में अच्छे दिन नहीं आ सकते, माया के रावण के समय में अच्छे दिन नहीं आ सकते, जहां हर मनुष्य पाप कर रहा हो वहां अच्छे दिन नहीं आ सकते।
हुँ।
तो पहले इस पाप को समाप्त करना पड़ेगा ना, इसलिए थोड़ा सा समय, वो कोई बहुत युगों तक नहीं चलेगा, थोड़ा सा समय, ऐसा समझ ले दस साल वो बुरी घटनाओं से मनुष्य को गुजरना पड़ेगा।
हुँ।
और फिर हो जाएगा प्योरिफिकेशन और फिर गोल्डन डेज आ जाएंगे।
बिल्कुल, मतलब यहाँ की साफ-सफाई की आवश्यकता है। तो वैसे ये संभव नहीं है कि जैसे हमेशा ये बात कही जाती है कि पाप को नष्ट करो, पापियों को नष्ट करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये जो आज पाप कर रहे हैं, ये भी शुद्ध हो जाएँ, स्वच्छ हो जाएँ, पवित्र हो जाएँ, ऐसी संभावना नहीं है ताकि ये भी उस गोल्डन एज में आएँ और वहाँ का भी आनंद लें?
पहला तो लक्ष्य यही है कि सभी अच्छे बन जाएं, सभी मनोविकारों से मुक्त हो जाएं, और इसी के लिए कार्य हो रहा है।
जी।
हम लोग, हमारा ईश्वरीय विश्वविद्यालय, ये महान यज्ञ भी यही कार्य कर रहा है कि सभी मनोविकारों से मुक्त हों, पापों से मुक्त हों, दुखों से मुक्त हों। लेकिन अंततः जब नहीं होते, जो हो जाएंगे वो तो सुखी, लेकिन जब नहीं होते फिर उनके लिए ये सब इंतजाम है।
हुँ। अच्छा, अच्छा, मतलब ये उनके लिए इंतज़ाम है जो <chuckles>
बिल्कुल, जो भगवान के कहने से भी सुधरेंगे नहीं तो उनको समय सुधारेगा।
तो ये बात उनके लिए यही कही गई है क्या? वो कहते हैं कि जो सीधी उँगली से घी नहीं निकलती तो उँगली टेढ़ी करनी पड़ती है, तो ये भगवान भी उँगली टेढ़ी करते हैं?
बिल्कुल करना ही पड़ेगा उसे, इसलिए महाविनाश है। देखिए, वो न हुआ होता तो उसकी चर्चा भी ना होती।
हुँ, हुँ।
प्रलय के रूप में, महाविनाश के रूप में पहले से ही चर्चा। फिर एटम बॉम्ब्स बन गए, हाइड्रोजन बॉम्ब्स बन गए, अब वो म्यूजियम में सजाए तो जाएंगे नहीं, उनका प्रयोग होगा। इतने देशों ने जो उन पे अथाह धन संपदा लगाई है उसका प्रयोग होगा, और प्रयोग अच्छाई के लिए ही होगा, भले बुराई दिखाई देती है। पाप और पापी नष्ट हो जाएंगे, ये सारा पोल्यूशन समाप्त हो जाएगा, प्रकृति भी शुद्ध हो जाएगी और विज्ञान भी एक रिफाइंड रूप में पहुंच जाएगा। इस सब से ग्रहों की लोकेशन सिचुएशंस बदल जाएगी, उनके जो बुरे इफेक्ट हैं वो सब बदल जाएंगे।
हुँ, हुँ।
इनके पीछे स्वर्णिम दिन छुपे हुए हैं, बस वो प्रकट हो जाएंगे।
जी। बिल्कुल, चलिए उम्मीद करते हैं भ्राता जी ऐसा एक सहज सब कुछ शांति से और ऐसी सहजता से हो और जो लोग अपने आप को नहीं बदल पा रहे हैं वो भी बदलें और शुद्ध स्वच्छ हो जाएँ ताकि एक अच्छी सुंदर नई दुनिया आए। एक दूसरा प्रश्न हमारे पास भ्राता जी आया हुआ है, ये कहते हैं कि मेरे बड़े लौकिक भाई ने लगभग 8 सालों से मेरे पूरे परिवार का जीना हराम कर रखा है। वह आईटी सेक्टर में काम करता था, अच्छी सैलरी थी, लेकिन बुरी लत, शराब, सिगरेट आदि के चलते नौकरी भी नहीं रही और पैसा भी नहीं रहा, सब बर्बाद कर दिया। अब घर में भी लोगों से पैसा मांगता है पीने के लिए, नहीं देने पे अपमान करता है, पैसे चुराता है। सारा ट्रीटमेंट हमने करा लिया है लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ। मैं और मेरी मम्मी इस विद्यालय से 1 साल से जुड़े हुए हैं। अब बाबा के सिवाय मेरा और कोई दूसरा सहारा नहीं है, आसरा नहीं है। कृपया कुछ उपाय बताएँ।
देखिए, दो विधि ये अपनाएंगे।
जी।
ऐसे केसेज कई घरों में हो रहे हैं, युवा किस तरह बुरे संग में आके गलत मार्ग पे चले जाते हैं, जैसा इसके साथ हो रहा है।
जी।
वो भी अपने जीवन से दुखी होते हैं, पूरा परिवार भी परेशान हो जाता है। तो एक तो इनकी माता जी को चाहिए कि पवित्र भोजन इनके लिए बनाएं, और नहीं तो पानी तो घर में पिएगा ही, पवित्र पानी चार्ज करके पिलाएं। मैं परम पवित्र आत्मा हूँ, ये याद करते हुए भोजन बनाएं और संकल्प करें कि इस पवित्र भोजन को खाने से इनका ये व्यसन छूट जाए। दूसरी चीज, एक घंटा रोज इनके लिए योगदान करेंगे। माता और ये लड़की दोनों करें, बहुत अच्छा होगा। योग बहुत बड़ा बल है दूसरों को भी बदलने में, उसमें संस्कार जो उसके देव संस्कार हैं वो जागृत हो जाएंगे। और तीसरी भी एक चीज मैं सजेस्ट करूंगा कि रोज सवेरे जब वो सोया हो पाँच बजे, उसको दस मिनट गुड वाइब्रेशंस दें, योग युक्त होकर मुझ आत्मा से प्योर वाइब्रेशंस उसको जा रहे हैं, और उसको ये संकल्प दें, तुम देव कुल की श्रेष्ठ आत्मा हो, तुम तो बहुत महान हो, तुम तो भगवान के बच्चे हो, ये शराब छोड़ दो।
हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
ये रोज संकल्प दें, इक्कीस दिन तक ये प्रयोग भी करें तो निश्चित रूप से उसकी सोई हुई चेतना जग जाएगी और वो एक अच्छा इंसान बन जाएगा।
जी। हुँ, हुँ। तो ये सभी लोग भ्राता जी, जो भी ये शराब सिगरेट के आदी हैं, उनके परिवार वाले कर सकते हैं।
ये तीन विधि अपना
बिल्कुल, क्योंकि जो शराब पीते हैं वो तो शायद इस चीज़ को स्वीकार ना करें, लेकिन परिवार वाले ज़्यादा दुखी और चिंतित रहते हैं कि कब ये ठीक हों, क्योंकि उनका बहुत बुरा प्रभाव पूरे घर पे पड़ता है।
हाँ
तो ये तीनों अभ्यास वो तीनों ही कर सकते हैं।
करना चाहिए।
जी, भ्राता जी बहुत-बहुत शुक्रिया आपका, सुंदर आज की चर्चा के लिए, प्रकाश के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। मित्रों, अ, शुरुआत मैंने की थी कि परमात्मा को क्या अर्पण करें जिससे वो खुश हों। एक बहुत अच्छी बात कही जाती है कि परमात्मा ही कहते हैं कि तू करता वो है जो तू चाहता है, लेकिन होता वो है जो मैं चाहता हूँ। तो वो कर जो मैं चाहता हूँ तो वो होगा जो तू चाहता है। बहुत ही गहरी पंक्तियां हैं और शायद इस पे बहुत गहराई से विचार करने की आवश्यकता है कि परमात्मा जो चाहते हैं यदि हम वो करें, बुराइयां उन पे अर्पण करें और अच्छे इंसान बनने की ओर चलें, तो कहा जाता है कि जब हम अच्छाई की ओर बढ़ते हैं तो परमात्मा की भी हमें मदद प्राप्त होती है और इससे प्रसन्न भी होते हैं, उनका आशीष भी मिलता है, न केवल उनका लेकिन हमारे आसपास के लोगों का भी। तो हम अच्छाई के पथ पर अग्रसर हों, बुराइयों से मुक्त होते चलें और साथ ही सबको मदद भी करते चलें। कल पुनः आपसे भेंट होगी, तब तक अपना ध्यान रखिएगा। नमस्कार।